अगर दोस्तों आप लोग अपनी वेबसाइट को Android app में convert करना चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को आप लोग जरूर देखिएगा। इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को शुरू से अंत तक बताने वाला हूँ आप लोग अपने website को Android app में कैसे convert कर सकते हैं। बेसिकली ये वीडियो दोस्तों एंड्रॉयड डेवलपर के लिए। अगर दोस्तों आप लोग Android app बनाना नहीं जानते हैं या सीख रहे हैं तो ये आप वीडियो देख सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग बिल्कुल भी नहीं जानते हैं, सिंपली आए कि आप लोग कैसे ही अपने website को Android app में convert कर सकते हैं, तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों के लिए नहीं है। इस वीडियो में दोस्तों आप लोगों को सारा सोर्स कोड लिख के बताने वाला हूँ और सारा सारा का सारा सोर्स कोड आप लोगों को प्रोवाइड भी करने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो में बेसिकली हम लोग करने क्या वाले, इस वीडियो में दोस्तों हम लोग स्प्लैश स्क्रीन बनाएंगे। स्प्लैश स्क्रीन के बारे में डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, अगर आप लोग वो देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में भी स्प्लैश स्क्रीन बनाएंगे, प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे और उसके बाद दोस्तों इसी इसी तरीके से सीरीज बाय सीरीज हम लोग आगे बढ़ते जाएंगे और एक पूरी तरीके से वेब बेस्ड एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाएंगे, जो कि दोस्तों आप लोग अपने youtube channel का भी Android app बना सकते हैं, अपने website का बना सकते हैं। बेसिकली दोस्तों अगर आप लोग कोई भी एप्लीकेशन को क्रोम क्रोम ब्राउजर में खोलते हैं जो कि दोस्तों सर्वर पे लोड है, उसका आप लोग Android app बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपने android studio को ओपन कर चुका हूँ। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे एम्प्टी एक्टिविटी के साथ नेक्स्ट पे बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोगों को अपना एप्लीकेशन का नाम देना है। एप्लीकेशन का नाम आप लोग जो आपके website का नाम है वही दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं दे देता हूँ फाइनल टैग इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे अपना डोमेन वगैरह सब सेलेक्ट करना है। अगर दोस्तों आप लोग इसको प्ले स्टोर में डालने वाले हैं तो यहाँ पे आप लोगों को पैकेज नेम अच्छी तरीके से देना है, आपके डोमेन के साथ उल्टा करके आप लोग दे दें। जैसे यहाँ पे मैंने dot com dot final tech इस तरीके से दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को प्रोजेक्ट का जहाँ पे ये सेव होगा वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को मिनिमम एपीआई आप लोग 5.0 से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे फिनिश पे क्लिक करेंगे।
तो दोस्तों जब तक ये Android studio ओपन होता है तब तक दोस्तों आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर कीजिए।
तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख, देख सकते हैं हमारा प्रोजेक्ट बल्कि बिल्कुल रेडी हो चुका है। यहाँ पे दोस्तों पहला जो है activity slash main dot X M L में हम लोग जाते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोग लेआउट डिजाइन करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मेन कोड हम लोग लिखने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग करने क्या वाले हैं, हम अपने ऐप का सिर्फ दोस्तों हम लोग स्प्लैश स्क्रीन बनाएंगे, मतलब दोस्तों होम स्क्रीन बनाएंगे, जिसमें दोस्तों जब ओपन होते ही हमारा जो स्क्रीन आता है। इसके ऊपर मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूं, लेकिन दोस्तों फिर भी मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं। इसके लिए दोस्तों हम लोग एक नया एक्टिविटी बनाएंगे। यहाँ पे दोस्तों हम लोग अपने पैकेज नेम पे क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों न्यू पे क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम लोग जाएंगे एक्टिविटी पे। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे एम्प्टी एक्टिविटी के साथ क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे अपना एक्टिविटी का नाम दे देंगे। जैसे यहाँ पे दोस्तों हम लोग स्प्लैश स्क्रीन बनाने वाले हैं तो यहाँ पे हम लोग दे देते हैं स्प्लैश इस तरीके से स्प्लैश एक्टिविटी। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे फिनिश पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा स्प्लैश एक्टिविटी बन के रेडी हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसके अथी एग्जाम्पल फाइल में चलते हैं, उस वहाँ पे दोस्तों हम लोग इसका डिजाइनिंग करते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या डिजाइनिंग करेंगे, यहाँ पे दोस्तों हम लोग एक लोगो लगाएंगे और दोस्तों हम अपना एप्लीकेशन का नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग लोगो कैसे लगाएंगे, तो लोगो लगाने से पहले दोस्तों आप लोग यहाँ पे आप लोग एक पीएनजी टाइप में लोगो बना लें। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं बना लूँगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को कॉपी करना सिम। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को रिसोर्स में जाना, ड्रॉबल में जाना और उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक कर देना। यहाँ पे दोस्तों एक बार पेस्ट करना ऊपर वाले में, ओके क्लिक करना है और रिफैक्टर पे क्लिक करना है। उसके बाद ये हो गया। फिर से दोस्तों आप लोगों को पेस्ट पे क्लिक करना, यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक करना, उसके बाद नीचे वाले में सेलेक्ट करना, उसके बाद दोस्तों ओके, फिर से रिफैक्टर पे क्लिक कर देना। इस तरीके से दोस्तों आप लोगों को दो बार कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, वैल्यू में जाना है, थीम में जाना है, theme theme dot XML dot XML में जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डार्क एक्शन बार लिखा हुआ है, तो यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को कर देना है no action bar, no type करिएगा ऑटोमेटिक आ जाएगा नो एक्शन बार। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को थीम थीम्स डॉट एक्सएमएल में नाइट वाले में जाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर भी नो एक्शन बार कर देना। इससे होगा क्या दोस्तों, आप लोगों का जो मीनू रहता है ऊपर में वो नहीं आएगा। ये इस तरीके से आप लोगों को यहाँ पे दो बार नो एक्शन बार कर देना। उसके बाद दोस्तों आप लोग चले जाए स्प्लैश एक्टिविटी वाले, इस ये सारे को क्लोज कर दें, थीम को क्लोज कर देते हैं, मेन एक्टिविटी का भी अभी ज़रूरत नहीं है, इसको भी क्लोज कर देते हैं, इसको भी क्लोज कर देते हैं। और यहाँ पे दोस्तों स्प्लैश स्क्रीन वाले पे हम लोग चलते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोगों को एक image view drag and drop करना इस तरीके से यहाँ से किए, और जो लोगो लगाए थे हम लोग इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे इसका साइज वगैरह कर देते हैं, यहाँ से यहाँ पे साइज दे देते हैं हंड्रेड डी पी और इसको दे देते हैं डीपी इस तरीके से। यहाँ पे हो चुका है दोस्तों। इसको हम लोग इसको ऊपर से कंस्ट्रक्ट कर देंगे, इधर से कर देंगे और इधर से कर देंगे। मार्जिन दे देते हैं हम लोग इसको दोस्तों thirty two D P, thirty two D P और थर्टी टू डी पी। इस तरीके से दोस्तों हम लोग यहाँ पे इसको मार्जिन दे देंगे। यहाँ यहाँ इस तरीके से आ गया। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे सेंटर पे एक टेस्ट व्यू लगाएंगे, तो टेस्ट व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम लोग एप्लीकेशन का नाम बेसिकली लिखने वाले हैं इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से इसको कर देंगे और दोस्तों इसको कंस्ट्रक्ट कर देंगे ऊपर से इसके साथ। इस तरीके से दोस्तों ये हमारा बीच में आ जाएगा और उसको मार्जिन दे देंगे thirty two, thirty two, thirty two इस तरीके से आप लोग दे देंगे। और दोस्तों इसको ये हाइट विथ रैप कंटेंट ही रहने दें। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे चलते हैं इसके डिजाइनिंग टैब में। डिजाइनिंग टैब में दोस्तों यहाँ पे हम लोग एप्लीकेशन का नाम देंगे, तो यहाँ पे हम लोग ऐप नेम लिखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फाइनल टैग ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग इसको डिजाइन कर देते हैं, इसका साइज वगैरह बढ़ा देते हैं, टेक्स्ट कलर हो गया, कलर कर देते हैं, ब्लैक कर देते हैं। और उसके बाद दोस्तों टेक्स्ट स्टाइल हो गया, बोल्ड कर देते हैं, text alignment centre, text size 20 S P, इस तरीके से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से दोस्तों हमारा ये होम स्क्रीन रहेगा। तो इसको भी हम लोग कंस्टेंट चाहे तो नीचे से कर देंगे, तो सॉरी यहाँ से इसको हटाते हैं, इसी तरीके से रहने तो कोई दिक्कत इसमें नहीं है। तो दोस्तों आप लोग इस तरीके से कंस्टेंट वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैं इसको सेंटर में लाने की कोशिश करता हूँ। पहले इसका जो कंस्टेंट है यहाँ से हटाते हैं, इसको नीचे से कर देते हैं, ये हो गया। अब दोस्तों इसको कंस्टेंट कर देते हैं इसके साथ, इसको नीचे से हटा देते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से यहाँ से हमारा काम हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं, कंस्टेंट वगैरह करके मैनेज करके आप लोग अपना होम स्क्रीन बना सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हमारा डिजाइनिंग टैब डिजाइनिंग हो गया। उसके बाद दोस्तों हम लोग चलेंगे यहाँ पे स्प्लैश स्क्रीन के जावा फाइल में। यहाँ पे दोस्तों हम लोगों को सबसे पहले एक वेरिएबल बना ले जिसमें दोस्तों हम लोग टाइमिंग स्टोर करेंगे। तो प्राइवेट स्टैटिक इंट, यहाँ पे इसका नाम दे देते हैं splash time, splash underscore time, इस तरीके से। बस इसको यहाँ पे हम लोग असाइन कर देते हैं, जैसे यहाँ पे कर देते हैं थ्री थाउजेंड, ये सेकेंड हुआ तीन सेकेंड, ये इसका मतलब हुआ दोस्तों तीन सेकेंड, थ्री थाउजेंड मिली सेकेंड मतलब तीन सेकेंड। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग को क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों हम लोगों को इसको पूरी तरीके से विंडो को विंडो को हाइड करेंगे, मतलब दोस्तों यहाँ पे जो ऊपर में टॉप वगैरह एक्शन बार रहता है, टाइमिंग वगैरह वाले, इसको हम लोग हटाएंगे। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ये इस तर, ये जो कोड मैं लिख रहा हूँ आप लोग लिख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे गेट एक्शन बार नहीं होगा, गेट विंडो होगा, window dot set flag flag इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को दो चीज़ पास करना, विंडो मैनेजर, विंडो मैनेजर इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को लेआउट यहाँ पे बड़ी होगा, लेआउट पैरम। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, डॉट फ्लैग फुल स्क्रीन, flag full screen, इस तरीके से दोस्तों आप लोगों को कर देना। उसके बाद दोस्तों फिर इसे आप लोगों को यही चीज़ लिखना है, Windows manager dot layout layout param, यहाँ से मैं एंटर कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को फिर से डॉट फ्लैग फुल स्क्रीन, इस तरीके से आप लोगों को दो बार यहाँ पे फुल स्क्रीन कर देना है। ये यहाँ पे दोस्तों हमारा काम हो चुका है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे नीचे में अपना काम करेंगे, जो कि दोस्तों हम लोग यहाँ पे इसको मैं एंटर कर देता हूँ यहाँ से और इसको इस तरीके से मैनेज कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे मेन काम करेंगे, जो कि दोस्तों हम तीन सेकेंड होने के बाद दोस्तों हमारा जो स्प्लैश स्क्रीन से मेन एक्टिविटी पे चला जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग ये कोड लिखेंगे, तो यहाँ पे हम लोग टाइप करेंगे न्यू न्यू हैंडलर हैंडलर इस तरीके से डॉट पोस्ट डिलेड, इस तरीके से पोस्ट डिलेड। उसके बाद दोस्तों हम लोग न्यू रनेबल को इस तरीके से हम लोग लिख देंगे। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देखेंगे यहाँ पे हमारा पूरा कोड आ चुका है। यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, क्या होना चाहिए ये हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले इसको एरर को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो एरर सॉल्व कैसे होगा, यहाँ पे दोस्तों आप लोग यहाँ पे जो ये कॉमा दिख रहा है, यहाँ पे आप लोगों को कॉमा लगाना है ब्रैकेट के पास। इस यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को स्प्लैश टाइम जो हम लोगों ने बनाया था ये पास कर देना और इसको हम लोगों को क्लोज कर देना। इस तरीके से यहाँ से हमारा एरर खत्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोगों को क्या करना है, ये तीन सेकंड होने के बाद क्या होना चाहिए ये यहाँ पे कोड लिखेंगे। तीन सेकंड होने के बाद दोस्तों हम लोगों को हम लोगों स्प्लैश एक्टिविटी से मेन एक्टिविटी में चला जाएंगे। यही हम लोगों को यहाँ पे कोड लिखना है। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे टाइप करेंगे इंटेंट का यूज करना होगा, तो इंटेंट इंटेंट इस तरीके से यहीं से हम लोग एक, एक ही लाइन में सारा चीज़ लिख देते हैं। स्प्लैश एक्टिविटी स्प्लैश एक्टिविटी कुछ इस तरीके से डॉट दिस इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों हम लोग main activity main activity dot class इस तरीके से दोस्तों हमारा एक ही लाइन में हो चुका है। उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ पे इसको क्लोज करेंगे। सॉरी, यहाँ पे एक चीज़ में हम लोगों ने गलती लिखा है, यहाँ पे इसका ऑब्जेक्ट नहीं बनाया है। तो इंटेंट इक्वल टू न्यू यहाँ पे इंटेंट इस तरीके से दोस्तों हम लोगों को लिखना है। तो यहाँ पे एरर खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग इस इंटेंट को स्टार्ट भी करना होगा, तो स्टार्ट इंटेंट स्टार्ट एक्टिविटी स्टार्ट एक्टिविटी, और दोस्तों इस, इस इंटेंट को यहाँ पे पास कर देना इंटेंट, और उसके बाद दोस्तों हम इसको फिनिश कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ तक तो दोस्तों हमारा काम हो चुका है, ये स्प्लैश स्क्रीन बिल्कुल बन के रेडी हो चुका है। अब दोस्तों हम लोगों को एप्लीकेशन को टेस्ट करना है, लेकिन दोस्तों टेस्ट करने से पहले हम लोगों को एक और इम्पोर्टेंट काम करना है, जो कि दोस्तों आप लोग यहाँ पे जाएंगे अपने एप्लीकेशन में मैनिफेस्ट के अंदर जाएंगे, एंड्रॉयड मैनिफेस्ट डॉट एक्सएमएल में जाएंगे। इसमें जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को ये जो मेन एक्टिविटी यहाँ भी लिखा हुआ है, इसको दोस्तों आप लोगों को स्प्लैश स्क्रीन कर देना इस तरीके से, स्प्लैश एक्टिविटी। और उसके बाद दोस्तों ये जो स्प्लैश एक्टिविटी पहले से लिखा हुआ था उसमें दोस्तों आप लोगों को मेन एक्टिविटी कर देना है। मतलब इसका मतलब हुआ क्या, जो दोस्तों हमारा एप्लीकेशन जब भी लॉन्च होगा तो सबसे पहले दोस्तों स्प्लैश एक्टिविटी आएगा, उसके बाद दोस्तों हम लोग मेन एक्टिविटी से जाएंगे, जो कि दोस्तों जिसका कोड यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों अब बारी आती है एप्लीकेशन को टेस्ट करने के लिए। टेस्ट करने के लिए दोस्तों आप लोग यहाँ से एमुलेटर का भी यूज़ कर सकते हैं, या दोस्तों आप लोग यहाँ से खुद का एप्लीकेशन भी, खुद का मोबाइल भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैं अपने मोबाइल को यहाँ पे कनेक्ट कर चुका हूँ। और दोस्तों आप लोग यहाँ पे रन बटन पे क्लिक करेंगे, तो रन बटन पे जैसे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे हमारा ग्रेडल भी स्टार्ट हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों हमारा डिवाइस भी कनेक्ट है। तो चलिए दोस्तों हम लोग देख लेते हैं। दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो ग्रेडल बिल्ड था वो फिनिश हो चुका है। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा एप्लीकेशन भी लॉन्च हो चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग लोगो आया, फिर से आप लोग देखेंगे दोस्तों यहाँ पे बैक में प्लेस करता हूँ, यहाँ पे आप लोग देखेंगे ये जो हमारा लोग फाइनल टैग था इस पर जब मैं ओपन करता हूँ तो ये हमारा जो होम स्क्रीन आता है, उसके बाद दोस्तों ये हमारा मेन एक्टिविटी पे चला जाता है, जिसमें दोस्तों यहाँ पे आप लोग देखेंगे इसके लेआउट में, तो लेआउट में जब आप देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हेलो वर्ल्ड लिखा हुआ है। ये लेआउट मेन एक्टिव मेन एक्टिविटी वाला का है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे बैक प्रेस करता हूँ तो ये एप्लीकेशन से एग्जिट हो जाता है, ना कि दोस्तों हम लोग मेन स्प्लैश एक्टिविटी पे जाते हैं जाके। तो लेकिन दोस्तों हम लोग यहाँ पे फाइन जब ओपन करते हैं तो ये हमारा लोगो रहता है यहाँ पे, उसके बाद मेन एक्टिविटी पे चला जाते हैं। इस तरीके से दोस्तों हम लोग अपने एप्लीकेशन का पहला जो स्क्रीन था वो डिजाइन कर चुके हैं और बना भी चुके हैं।
तो दोस्तों आप लोगों ने यहाँ देखा कि दोस्तों हम लोगों ने यहाँ पे एक प्रोजेक्ट बनाया, स्प्लैश स्क्रीन एक्टिविटी बनाई, और दोस्तों आगे की कोड हम लोग अगले वीडियो में करेंगे। तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया, वहाँ से आप लोग चेक कर सकते हैं, वहाँ पे सारा video series by series upload हो जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं दूसरे वीडियो में। अगर दोस्तों आप लोग इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हैं Android app से रिलेटेड, जावा प्रोग्रामिंग से रिलेटेड, C Language से रिलेटेड, तो दोस्तों आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।